Good afternoon everyone, आप सभी का स्वागत है Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज है मंडे, लेकिन हमारे लिए आज है छत्तीसगढ़ current affairs डे। तो मई महीने के तीसरे हफ्ते में जो भी महत्वपूर्ण राजकीय घटनाएं हुई होंगी उनके ऊपर आज हम डील करेंगे क्या, सब्जेक्टिव current affairs. और इन्हीं सब्जेक्टिव current affairs जो आज हम डील करेंगे उसके ऊपर बेस करके हम कल लेकर के आएंगे आप सभी के सामने एमसीक्यूज। तब आपको समझ में आएगा कि एग्जाम में किस प्रकार से आपके current affairs से क्वेश्चंस बनाए जा सकते हैं। तो लेट ना करते हुए आज का सेशन हम शुरू करते हैं। आज देख लेते हैं आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखेंगे इस हफ्ते क्या महत्वपूर्ण घटनाएं हमारे छत्तीसगढ़ में घटी हैं। उसके बाद हम देखेंगे इसके अंडर में हमारे पास क्या-क्या आ जाएगा, operation Jal Shakti, very very important. उसके बाद में नियाद नेल्लानार स्कीम के बारे में थोड़ा देखेंगे। फिर institute of public audit of India Chhattisgarh chapter के बारे में थोड़ा सा देखेंगे। फिर देखेंगे छत्तीसगढ़ का पहला अपशिष्ट भोजन से बिजली संयंत्र कहां पर लगने वाला है। इसके बाद में हम देखेंगे कुछ ऐसे लोग जो हाल फिलहाल में चर्चा में बने रहे, यानी कि मई हफ्ते के तीसरे हफ्ते में चर्चा में बने रहे, उनके, उनके नाम क्या है, फेलिक्स पैट्रिक पिंटो, दूसरी है ऋचा शर्मा, तीसरे हैं युवराज केसरवानी और चौथे हैं सुरेश रैना। ये सभी हमारे छत्तीसगढ़ के किसी न किसी क्षेत्र से महत्वपूर्ण रूप से जुड़े रहे हैं, जिसके कारण ये चर्चा में रहे हैं। इसके बाद देखते हैं हमारे पास में कुछ ऐसे चर्चित, अ, स्थान आ जाएंगे, चर्चित स्थान, प्लेसेस इन न्यूज, है ना। तो ये भी किसी न किसी कारण से न्यूज में हमारे तीसरे हफ्ते में बने रहे हैं। एक है आपका अचानकमार टाइगर रिजर्व, दूसरा है कोतेबिरा शिव मंदिर और तीसरा है गौरेला पेंड्रा मारवाही जिला। इसके बाद में हम स्पोर्ट्स में हमारे छत्तीसगढ़ का कैसा प्रदर्शन रहा है, कोई ऐसी इंपॉर्टेंट चीजें हैं क्या जो हमारे छत्तीसगढ़ में हाल, हाल फिलहाल में होने वाली हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट एक जो है ये है आपका छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग। छत्तीसगढ़ में पहली बार छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग होने जा रहा है, इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। और उसके बाद में हम देखेंगे national soft ball cricket competition, हाल ही में नेशनल या फिर राष्ट्रीय सॉफ्ट बॉल का क्रिकेट प्रतिस्पर्धा आयोजित किया गया था जयपुर में। वहां हमारे छत्तीसगढ़ की जो टीम है उसने दिल्ली को पराजित करके फर्स्ट रैंक हासिल किया, या फिर हम ये बोल सकते हैं गोल्ड मेडल हासिल किया हमारी छत्तीसगढ़ की टीम ने। तो हम देखते हैं आज हमारे लिए और क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला very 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 important Jal Shakti operation, operation Jal Shakti.
तो ये क्या है? जल शक्ति। ये नक्सलियों के सबसे सुरक्षित यानी कि अबूझमाड़ जो कि बीजापुर और नारायणपुर जिले के बाउंड्री में है, इसमें बहत्तर घंटा लंबा एक नक्सल विरोधी ऑपरेशन रहा, यानी कि a 72 hours long anti Naxal operation in the safest zones of Naxals, that is Abujhmarh. आप लोगों को पता है कि आपके छत्तीसगढ़ में <clears throat> नारायणपुर और आपका बीजापुर, इन दोनों का जो पश्चिमी भाग है उस पूरे छोर में एक पहाड़ी श्रृंखला है जिसको हम अबूझमाड़ बोलते हैं। अबूझमाड़ इसे इसलिए बोला जाता है क्योंकि इसका शाब्दिक अर्थ ही होता है क्या, ऐसा पहाड़ जिसे बूझा ना जा सका हो, जिसको बुझाया ना जा सका हो, मतलब जिसके बारे में ज्यादा हमें इंफॉर्मेशन नहीं है। और इसी चीज का फायदा उठा करके नक्सलों का ये क्या हो जाता है, सेफेस्ट जोन हो जाता है। अब हाल फिलहाल में ही हमारी एक joint team of DRG from BR Bijapur, Dantewada and Narayanpur with STF, ये दोनों की टीमें टीमों ने मिलकर के एक नक्सल विरोधी ऑपरेशन यहाँ पर लॉन्च किया था। डीआरजी यानी के लिए डिस्ट्रिक्ट रिजर्व, ये यहाँ पर आपका फोर्स होगा डीआरजी, ठीक है। इसका फुल फॉर्म देखते हैं आगे। तो डीआरजी की टीम और एसटीएफ यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स की टीम, दोनों ने मिलकर के यहाँ पर नक्सल विरोधी जो ऑपरेशन किया है उसी का नाम है क्या, ऑपरेशन जल शक्ति। आपसे डायरेक्ट क्वेश्चन पूछेगा, ऑपरेशन जल शक्ति किस चीज से संबंधित है। देखिए डीआरजी का फुल फॉर्म क्या है, डिस्ट्रिक्ट रिजर्व ग्रुप, यानी कि हर जिले में जो नक्सल प्रभावित है वहां पर एक क्या बनाया गया है, एक रिजर्व फोर्स को तैयार किया गया है जो जब भी जरूरत पड़े तुरंत नक्सलवाद के अगेंस्ट में क्या कर सके, लड़ाई कर सके। इसके बारे में थोड़ा सा और इंफॉर्मेशन देख लीजिए। ये 2013 से ये क्या है, अस्तित्व में है, डीआरजी डिस्ट्रिक्ट रिजर्व ग्रुप या फिर जिला रिजर्व समूह। ये माओवादियों से निपटने में दृढ़ कार्रवाई के लिए राज्य के विशेष कार्यबल यानी कि स्पेशल टास्क फोर्स और केंद्रीय कमांडो बटालियन की सहायता के लिए सी सिक्सटी महाराष्ट्र और झारखंड जगुआर के तर्ज पर गठन किया गया है। तो ये डीआरजी क्या है, ये एक स्पेशल आपका पुलिस फोर्स का क्या है, ग्रुप है, जो कि आपका महाराष्ट्र के सी सिक्सटी महाराष्ट्र और झारखंड के झारखंड जगुआर्स के तर्ज पर छत्तीसगढ़ में बनाया गया है। और ये कब से अस्तित्व में है, ये सन 2003 से अस्तित्व में है। और इसका मेन उद्देश्य क्या है, इसका मेन उद्देश्य ही है जो आपका स्पेशल टास्क फोर्स होगी छत्तीसगढ़ की, या फिर जो सेंट्रल कमांडो बटालियंस होंगे हमारे छत्तीसगढ़ में जो नक्सलवाद के अगेंस्ट में आ, हमेशा अपने ऑपरेशन जारी रखते हैं, उनको सपोर्ट करना ही इनका क्या होगा, मेन उद्देश्य होगा। मतलब माओ माओइस्ट्स के अगेंस्ट में, माओवादियों के अगेंस्ट में ही इसे बनाया गया है। तो जो अभी ऑपरेशन जल शक्ति हुआ है उसका रिजल्ट क्या आया है? उसका रिजल्ट ये रहा कि आठ नक्सलियों को ढेर कर दिया गया है, यानी कि उन्हों उन्हें मार गिराया गया है और साथ ही लगभग 30 लाख रुपए के एम्यूनिशंस यानी कि गोला बारूद आपके बरामद किए गए हैं। इसलिए इस <clears throat> ऑपरेशन जल शक्ति को हाईली सक्सेसफुल माना गया है। ठीक है, आगे चलते हैं। दूसरा है हमारे पास में नियाद नेल्लानार योजना, जो कि बस्तर रीजन में चल रही है, बस्तर संभाग में चल रही है। अब इसका मतलब क्या है? What it literally means? It literally means that your good village, मतलब आपका अच्छा गांव। आपका अच्छा गांव होता है किसका मतलब? इस नियाद नेल्लानार का मतलब। ठीक है, अब ये क्यों लॉन्च की गई है? ताकि बुनियादी सुविधाओं का विस्तार और यह सुनिश्चित किया जा सके कि जो सरकारी कल्याणकारी योजनाएं हैं नक्सल प्रभावित इलाकों तक पहुंचे। तो ये नियाद नेल्लानार बिल्कुल स्पेसिफिकली अगर हम देखें तो किसके लिए है? नक्सल प्रभावित इलाकों में बुनियादी जो सुविधाएं हैं, सरकार द्वारा जो बुनियादी सुविधाएं सबको मुहैया कराई जाती हैं, वो सभी कहां पर पहुंच सके? नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में पहुंच सके। जैसे कि कौन से आपके सभी योजना का उन्नयन सुझाव कहाँ है? ये परिवारों को मुफ्त में गैस सिलेंडर मिल सके उज्ज्वला के तहत तहत फिर राशन कार्ड के की योजना के द्वारा जो खाद्यान्न एवं अन्य सुविधाएं मुहैया कराई जाती हैं वो सभी चीजें भी किनको मिल सके? जो नक्सलवाद के गिरफ्त में हो चुकी हैं, जो आपके इलाके छत्तीसगढ़ के, वहां पर भी ये सारी सुविधाएं पहुंच सके। सामुदायिक भवन वहां बनाया जा सके, आंगनबाड़ियों के माध्यम से महिला सशक्तिकरण किया जा सके, वन अधिकार का प्रमाण पत्र दिया जा सके, सभी मौसम में चलने वाली सड़कें यानी कि ऑल वेदर रोड्स वहां पर बनाई जा सके, वहां पर सब हेल्थ सेंटर्स बनाए जा सके, स्कूल्स बनाए जा सके, बैंक्स बनाए जा सके, एटीएम्स बनाए जा सके। इसलिए ये जो आपका क्या है, नियाद नेल्लानार नामक योजना है, इसकी शुरुआत की गई है। अब ये कैसे होगा? बस्तर क्षेत्र में सुरक्षा शिविरों यानी कि सिक्योरिटी कैंप्स के पांच किलोमीटर के दायरे में स्थित गांवों को सुविधाएं और लाभ प्रदान किए जाएंगे। बस्तर के बहुत सारे ऐसे सुदूर क्षेत्र हैं जहां पर <clears throat> नॉर्मल जो पदाधिकारी हैं आपके शासन प्रशासन के, उनका जाना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि एक तो ऐसे ही दुर्गम क्षेत्र है, ऊपर से नक्सल प्रभावित है। इसलिए यहाँ पर प्रशासन का भी बहुत सारा जिम्मा आप देखेंगे तो किनके हाथ में आ जाता है, ये सुरक्षा कैंपों के, सिक्योरिटी कैंप्स के हाथ में आ जाता है।
ये आपके सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, आपके वही जो स्पेशल टास्क फोर्स है या फिर डीआरजी ग्रुप्स है, इन सभी ने मिलकर के सिक्योरिटी कैंप्स बना के रखे हुए हैं ताकि ये अर्जेंसी में जैसे ही न कोई नक्सल गतिविधि हो तुरंत ही वहां पर जाकर के रिटेलिएट कर सकें, इसलिए यहाँ पर सिक्योरिटी कैंप्स बनाए गए हैं। अब इन्हीं सिक्योरिटी कैंप्स के पांच किलोमीटर के दायरे में इसको क्या चलाया जाएगा, जो भी गांव आएंगे वहां पर इस नेला नियाद नेलानार योजना के माध्यम से सरकारी योजनाओं को पहुंचाने का काम भी करेंगी अब कौन, सिक्योरिटी फोर्सेस। और इसके लिए चौदह नए कैंप्स भी बनाए गए हैं। ऐसा नहीं कि जो पहले से कैंप्स है खाली उनके माध्यम से किया जाएगा। इस योजना को पूर्णतः लागू करने के लिए, क्रियान्वित करने के लिए चौदह नए कैंप्स भी बनाए गए हैं। और इन चौदह नए कैंप्स के कितने, पांच किलोमीटर के रेडियस में, पांच किलोमीटर के रेडियस में जो भी गांव आएंगे उन सभी में बुनियादी सुविधाएं मुहैया कराएंगे। कौन कराएगी? सरकार। किनके माध्यम से? सिक्योरिटी फोर्सेस के माध्यम से। साथ ही में हाल ही में हमारे <clears throat> छत्तीसगढ़ के उप मुख्यमंत्री का बयान आया है कि हम नक्सलियों को ही ऑफर देते हैं कि आप ही बताइए कि अगर आप लोगों का पुनर्वास करवाना है समाज की मुख्य धारा में तो आप लोगों की डिमांड्स क्या है, आप लोग खुद भी बता सकते हैं। और इसके साथ साथ योजना के उन्नयन का सुझाव देने के लिए भी अधिकतम लोगों की भागीदारी के लिए छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा ईमेल आईडी और गूगल फॉर्म भी क्या किया गया है, प्रकाशित किया गया है। मतलब email IDs and Google forms are also published by the government of Chhattisgarh to maximize people maximize people participation to support upgradation of the scheme. मतलब ये जो नियाद नेल्लानार स्कीम है इसमें और किस तरह से अपग्रेडेशन किया जा सकता है और किस तरह से हम नक्सल प्रभावित क्षेत्रों में विकासात्मक कार्य कर सकते हैं जिससे कि नक्सलियों का हम सरेंडर भी करा सकें, उनके परिवारों के साथ साथ आसपास के गांवों का भी पुनर्वास करा सके हमारे समाज की मुख्य धारा में। इसके लिए हमने क्या किया है, ईमेल आईडी और गूगल फॉर्म्स भी दे दिए हैं जिसको भर करके हम सभी और हमारे साथ साथ वहां के नक्सल प्रभावित जो लोग हैं वो भी क्या कर सकते हैं, अपना सुझाव सरकार को दे सकते हैं। ठीक है, अगला चलते हैं, Institute of Public Audit of India Chhattisgarh chapter. Institute of Public Audit of India Chhattisgarh chapter, तो ये हमारे स्थापित होने वाला है छत्तीसगढ़ में। और ये छत्तीसगढ़ में कहाँ स्थापित होने वाला है, ये होने वाला है रायपुर में। पहले छत्तीसगढ़ के सभी कार्य संबंधित जो कार्य थे वो भोपाल के एमपी चैप्टर, भोपाल के एमपी चैप्टर से होते थे। अब ये एक्चुअली में है क्या, ये है आपका भारत के महान लेखा परीक्षक के अंडर में आने वाला एक इंस्टीट्यूट है, CAG, controller and auditor general, यानी भारत के महान्यायवादी नहीं, भारत के महा आ, भारत के महान नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जो वर्तमान में है कौन? गिरीश चंद्र मुर्मू। इनके संरक्षण वाली क्या है? इंस्टीट्यूट है। और ये क्या करती है? ये क्या करती है? जो लोक वित्त है, लोक वित्त पब्लिक फाइनेंसेस हैं, उनका ऑडिट करती है। पब्लिक अंडर पब्लिक अंडर से पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो होती हैं, <coughs> माफ कीजिएगा, पब्लिक, तो ये क्या है? Institute of public account of India chapter Chhattisgarh, है ना। तो ये क्या करती है? ये जो भी आपका पब्लिक फाइनेंस है उससे जुड़े जितने भी आपके ऑडिट होंगे उसको करेगी। पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स जो होंगे उसके अंडर के क्या करेंगे ये लोग? ऑडिट करेंगे, है ना। तो ये सारी चीजों का काम करते हैं। और भी बहुत सारी ये क्या करते हैं, स्पेशल फाइनेंशियल सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, विशेष वित्तीय सेवाएं प्रोवाइड करने वाला एक इंस्टीट्यूट है जो किसके अंडर में आता है? कैग के अंडर में आता है, है ना। और ये इसका छत्तीसगढ़ चैप्टर खुलने वाला है रायपुर में। इससे पहले हमारे छत्तीसगढ़ का जितना भी ऑडिट का काम होता था, सरकारी ऑडिट का काम, है ना, लेखा परीक्षा का काम जहां जो भी होता था वो होता था कहां पर? एमपी चैप्टर ऑफ भोपाल, यानी कि मध्य प्रदेश चैप्टर में। हमारे छत्तीसगढ़ के लिए कोई सेपरेट आपका चैप्टर नहीं था। अब ये क्या है इसको देख लेते हैं। वर्ष 1966 में एक सोसाइटी के रूप में स्थापित यह एक संगठन है जो नई दिल्ली में स्थित है। तो हेडक्वार्टर्स कहां पर है इसका? नई दिल्ली में है। नई दिल्ली स्थित सार्वजनिक वित्त के क्षेत्र में विशेष सुविधाएं प्रदान करता है। It also includes auditing accounts of public sectors, यानी कि जो सार्वजनिक क्षेत्र उपक्रम होते हैं या फिर सार्वजनिक क्षेत्र है पूर्णतः, उसका लेखा जोखा भी शामिल है इसमें, लेखा परीक्षक भी है। इस ये जो है ये आपके controller and auditor general ex officio patron होते हैं इसके, यानी कि ये क्या होते हैं? पदेन संरक्षक हैं किसके? इस इंस्टीट्यूट के। और जो आपके राज्य के पब्लिक अकाउंटेंट जनरल होंगे ऑडिट के छत्तीसगढ़ के, वो कौन है फिलहाल? ये है आपके यशवंत कुमार। और यही यशवंत कुमार होंगे जो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन हो जाएंगे किसके? छत्तीसगढ़ चैप्टर जो अभी बनने वाला है उसके क्या हो जाएंगे? पदेन अध्यक्ष भी बन जाएंगे। कौन? यही यशवंत कुमार, ठीक है। तो जो प्रधान महालेखाकार ऑडिट होंगे छत्तीसगढ़ के, वो वो कौन है वर्तमान में? यशवंत कुमार। और यही बन जाएंगे इस institute of public audit India के क्या, छत्तीसगढ़ चैप्टर के पदेन अध्यक्ष बन जाएंगे। चलिए आगे चलते हैं।
ये वेरी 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 इंपॉर्टेंट, इसको आप लोग स्टार मार्क कर लीजिएगा। Chhattisgarh first waste food to electricity power plant, मतलब छत्तीसगढ़ का पहला अपशिष्ट भोजन से बिजली बनने का क्या है ये पावर प्लांट या फिर बिजली संयंत्र कहाँ तैयार किया जा रहा है? ये तैयार किया जा रहा है डोंगा घाट में। और ये डोंगा घाट कहाँ पर है? ये है आपका जगदलपुर में। और जगदलपुर कहाँ है? बस्तर में है। किस प्रकार का ये प्लांट होने वाला है? तो ये होने वाला है आपका बायोगैस संबंधित प्लांट होने वाला है। मतलब बायोगैस यहाँ से कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? इलेक्ट्रिसिटी में। इसके बाद में आपका in lines of Hyderabad, Mysore and Indore, मतलब मैसूर, इंदौर और हैदराबाद में ऑलरेडी इस टाइप के प्लांट्स हैं जहां पर क्या किया जा रहा है, अपशिष्ट भोजन से तैयार किया जा रहा है क्या, बिजली। और ये चौथा राज्य हमारा हो जाएगा कौन सा, छत्तीसगढ़, फोर्थ स्टेट छत्तीसगढ़। और उसमें भी कहां पर, बस्तर में, है ना, बस्तर के डोंगा घाट में इसका क्या किया जा रहा है, स्थापना की जा रही है। इसका जो आपका क्षमता होगी या फिर कैपेसिटी होगी ये होगी 10 किलोवाट्स की, और 500 किलो खाना, 500 किलो क्या, अपशिष्ट खाना या फिर वेस्ट फूड यूज होगा इस 10 किलोवाट को बनाने के लिए प्रतिदिन। आगे चलते हैं। अब कुछ ऐसे व्यक्ति हैं जो इस बार समाचार में बने हुए हैं या फिर चर्चित रहे हैं। सबसे पहले हैं आपके फेलिक्स पैट्रिक पिंटो, ये है commander of anti Naxal task force in Chhattisgarh, और ये हाल ही में गवर्नर, छत्तीसगढ़ के गवर्नर माननीय कौन, विश्वभूषण हरिचंदन से मिलने गए थे, और इन्होंने जो एंटी टेररिस्ट आपका एंटी नक्सल ऑपरेशन चल रहे हैं छत्तीसगढ़ में उनके बारे में इन्हें जानकारी दी है, है ना। तो यहाँ पर ऑपरेशन जल शक्ति के बारे में भी इन्होंने क्या दिया है, जानकारी दिया है। और अभी हमने देखा ऑपरेशन जल शक्ति किस चीज से संबंधित है, एंटी नक्सल, ये एक क्या है आपका ऑपरेशन है, ठीक है। आगे चलते हैं। ऋचा शर्मा, ऋचा शर्मा कौन है? बैच उन्नीस सौ चौरानवे छत्तीसगढ़ कैडर की एक आईएएस ऑफिसर है। She is an IAS officer of batch 1994 of Chhattisgarh cadre and she is recently appointed as additional chief secretary to department of forest and climate change. यानी कि हाल ही में इन्हें वन और जलवायु परिवर्तन विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव, अतिरिक्त मुख्य सचिव के रूप में इन्हें क्या किया गया है, नियुक्त किया गया है। इनके नियुक्ति के बाद अब छत्तीसगढ़ में टोटल चार क्या हो जाएंगे, एडिशनल चीफ सेक्रेटरीज हो जाएंगे। और इसी से आप लोग बताएंगे कि हमारे छत्तीसगढ़ में चीफ सेक्रेटरी कौन है।
छत्तीसगढ़ में वर्तमान चीफ सेक्रेटरी कौन है और या फिर मुख्य सचिव कौन है, और ये जो मुख्य सचिव हैं ये कौन से क्रम के मुख्य सचिव हैं, ये भी आप लोग बताएंगे जल्दी से, ठीक है। तब तक हम आते हैं। अब ये जो ऋचा शर्मा जी हैं, जिन्हें क्या बनाया गया है, एडिशनल चीफ सेक्रेटरी या फिर अतिरिक्त आपका मुख्य सचिव बनाया गया है वन और जलवायु परिवर्तन विभाग का, इनकी नियुक्ति की गई है, है ना। ये पांचवी सबसे सीनियर मोस्ट आईएएस ऑफिसर हैं हमारे राज्य की, या फिर ये बोला जाएगा पांचवी सबसे सीनियर क्या है, वरिष्ठ सूची में पांचवें स्थान पर आने वाली हैं। सबसे पहले हैं कौन, अमिताभ जैन। दूसरे हैं कौन, रेणु पिल्लई। तीसरे हैं कौन, सुब्रत साहू। चौथे हैं अमित अग्रवाल और पांचवें नंबर पर आती हैं कौन, ऋचा शर्मा, जो 1993 बैच के हैं। तो अमिताभ जैन कब के हो गए, 1989 बैच के आईएएस ऑफिसर हो गए। रेणु पिल्ले कहाँ की हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की हो गई हैं। सुब्रत साहू उन्नीस सौ बयानवे बैच के हो जाएंगे और अमित उन्नीस सौ हाँ बयानवे बैच के हो जाएंगे। अमित अग्रवाल उन्नीस सौ तिरानवे और ऋचा शर्मा भी उन्नीस सौ चौरानवे बैच की हो जाएंगी, ठीक है। तो यहां से हमको किसके बारे में पता चलता है, ऋचा शर्मा जी के बारे में, जिन्हें अभी क्या बनाया गया है, अतिरिक्त मुख्य सचिव बनाया गया है। आगे चलते हैं। युवराज केसरवानी, ये हमारे रायपुर के 14 वर्षीय फुटबॉल प्लेयर हैं, रायपुर के 14 वर्षीय फुटबॉल प्लेयर हैं, जिन्हें उच्च स्तरीय प्रशिक्षण के लिए क्या किया गया है, उच्च स्तरीय प्रशिक्षण के लिए बुंदेस लीग क्लब जो जर्मनी में है, बुंदेस लीग क्लब में इनका क्या कर लिया गया है, चयन कर लिया गया है। हाल ही में महाराष्ट्र में लगभग पूरे भारत से 200 फुटबॉल प्लेयर्स का एक सिलेक्शन कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया गया था, जिसमें हमारे छत्तीसगढ़ के एकमात्र व्यक्ति और पूरे भारत से टोटल कितने 15 खिलाड़ियों को, ये पूरे भारत से 15 खिलाड़ियों का क्या हुआ है, चयन हुआ है, जिसमें से हमारे छत्तीसगढ़ के एकमात्र हैं कौन, युवराज केसरवानी। अब ये अपनी हाई लेवल ट्रेनिंग ट्रेनिंग के लिए कहाँ चले जाएंगे, ये चले जाएंगे जर्मनी, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। सुरेश रैना, अब सुरेश रैना हालांकि हमारे छत्तीसगढ़ से तो नहीं है, लेकिन हमारे छत्तीसगढ़ के बहुत एक इंपॉर्टेंट इवेंट में इनका बहुत बड़ा योगदान होने वाला है। ये ही has been appointed as brand ambassador of CCPL। और ये CCPL क्या है, छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग, यानी कि जो इंडियन प्रीमियर लीग होता है उसी की तर्ज पर एक टी ट्वेंटी टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज होने वाली है। पहली बार हमारे छत्तीसगढ़ में ऐसा टूर्नामेंट होने वाला है, जिसको हम बोल रहे हैं Chhattisgarh premier, Chhattisgarh cricket premier league. और ये शुरू होने वाला है कब से, 7 जून 2024 से, यानी कि अगले महीने से, ठीक है।
आगे चलते हैं। अब कुछ ऐसे जगहें हैं जो प्लेसेस हैं जो क्या है कंटिन्यूअसली चर्चा में बनी हुई हैं, तो इनको देख लेते हैं। तो सबसे पहला है गौरेला पेंड्रा मारवाही। अब ये गौरेला पेंड्रा मारवाही क्यों कंटिन्यूअसली किस में बना हुआ है आपका न्यूज में बना हुआ है, क्योंकि ये संबंधित है आपका अरपा नदी से। अभी तक हम सभी को मालूम था कि अरपा नदी का जो उद्गम है वो कहाँ से है, खोडरी खोंगसरा नामक एक पहाड़ी है जिसमें चौरस भूखंड है और वहां से उद्गम होती है कौन, अरपा नदी। लेकिन हाल फिलहाल में जो भू विशेषज्ञ हैं, भूगर्भ शास्त्री हैं या फिर जियोलॉजिस्ट हैं, उनके विश्लेषण से ये पता चला है कि अरपा नदी का उद्गम चौरस भूखंड नहीं है, बल्कि वहां गौरेला पेंड्रा मारवाही में दो नदियां हैं, एक का नाम है माटी नाला और दूसरे का नाम है मलेनिया नाला। एक का नाम है माटी नाला और एक का नाम है मलेनिया नाला। और ये दोनों नदियों का जहां से संगम होता है, माटी नाला और मलेनिया नाला, इन दोनों का जहां से संगम होता है वहां से फिर जो एक सिंगल नदी आ जाती है वो हो जाती है कौन, अरपा। तो आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट ये हो जाता है, वन डे एग्जाम में आपसे डायरेक्टली पूछेगा माटी नाला या फिर मलेनिया नाला नामक दो नदियां छत्तीसगढ़ के किस जिले में प्रवाहित होती हैं। तो आप लोगों को पता होना चाहिए ये किस जिले में प्रवाहित होती हैं, ये प्रवाहित होती हैं कहां पर, आपके गौरेला पेंड्रा मारवाही जिले में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। कोतेबीरा शिव मंदिर, अब ये कोतेबीरा शिव मंदिर कहाँ है, सबसे पहले वेयर is it, यह है आपका जशपुर जिले में, on the banks of river Ib, यानी कि ईब नदी के तट पर, पूर्वी तट पर स्थित है कौन, कोतेबीरा शिव मंदिर। क्या खास है इसके बारे में, इसके बारे में खास ये है कि ये तपकरा या फिर नागलोक का प्रवेश द्वार कहा जाता है। तपकरा या फिर नागलोक जो जशपुर में है, जहां के बारे में ऐसा बोला जाता है कि जैसे आप अपने घर में कुत्ते और बिल्लियां पालते हैं पेट के रूप में, वैसे यहाँ के लोग मजाक में बोला जाता है कि यहाँ के लोग क्या करते हैं, सांप पालते हैं। इतने ज्यादा सांप हैं यहाँ पर। छत्तीसगढ़ का एकमात्र ऐसा जगह है जहां पर आपको रसल्स वाइपर देखने को मिलेगा, है ना। तो रसल्स वाइपर वाला ये जगह है कहाँ, नागलोक या फिर तपकरा। और इस नागलोक या फिर तपकरा का गेटवे या फिर प्रवेश द्वार कहा जा रहा है किसे, इस कोतेबीरा शिव मंदिर को। वर्तमान में ये आपका क्यों न्यूज में है या फिर हम इसको अभी क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर एडवेंचर स्पोर्ट्स की तैयारी कर रहा है आपके छत्तीसगढ़ का टूरिज्म विभाग जो है वो यहाँ पर क्या करने वाला है, एडवेंचर स्पोर्ट्स कराने की तैयारी में है। अगला देख लेते हैं अचानक मार टाइगर रिजर्व। हाल ही में grass man of India, very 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 important.
Grass man of India doctor G D Mathur के मार्गदर्शन में, sorry G D Murthakar, doctor G D Murthakar के मार्गदर्शन में अचानक मार में ग्रासलैंड विकास और प्रबंधन प्रशिक्षण का आयोजन किया गया था। Recently grassland development and management training was organised in Achanakmar under the guidance of grass man of India G D Murthakar, Murthakar, है ना। तो ये कौन है जी डी मूर्थकर? ये है आपके प्रोफेसर हैं, ये एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ नागपुर के, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ नागपुर के क्या हैं ये आपके प्रोफेसर हैं। और अपने ज्ञान, अब इनका जो ज्ञान है ग्रासलैंड्स के बारे में, ग्रासलैंड्स के बारे में इनका जो ज्ञान है उसके कारण इनको बोला जाता है क्या, ग्रास मैन ऑफ इंडिया। इसी तर्ज पर आप बताएंगे कि बर्ड मैन ऑफ इंडिया किसे कहा जाता है, जिनके ऊपर हाल ही दो तीन साल पहले एक मूवी भी रिलीज की गई थी। इनके नाम पर काफी सारे बायोस्फीयर रिजर्व्स भी हैं, इनके नाम पर एक नेशनल पार्क भी है। तो the bird man of India किसे कहा जाता है ये आप लोग बताएंगे। तो यहां पर क्या किया गया है, ग्रासलैंड के डेवलपमेंट और मैनेजमेंट का एक ट्रेनिंग सेशन ऑर्गेनाइज किया गया था अचानक मार में, जो आ, किसके छत्र छाया के अंदर में हुआ, ये जी डी मुथुकर के, मुरुथुकर के अंदर प्रोफेसर के नेतृत्व में हुआ था। प्रोनाउंसिएशन के लिए क्षमा चाहता हूं मैं, है ना। अचानक मार, अब ये कहां पर है इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देख लेते हैं। ये है आपके मुंगेली जिला में। इसकी स्थापना 1975 में पांच सौ बावन, पांच सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर वर्ग किलोमीटर क्षेत्र के साथ एक वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में की गई थी। तो 1975 में वन्य जीव अभ्यारण्य के रूप में इसकी क्या की, की गई थी, <clears throat> स्थापना की गई थी। और ये इसमें प्रोजेक्ट टाइगर कब से शुरू हुआ? प्रोजेक्ट टाइगर, यहाँ पर टाइगर के मूवमेंट कंटिन्यूअसली दिखने के कारण इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल कर लिया गया था सन 2006 को। और इसके साथ में ही उद्यंती सीता नदी को भी क्या किया गया था, प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था इसी 2006 को। जबकि हमारे छत्तीसगढ़ में आप सभी को मालूम है टोटल कितने टाइगर रिजर्व हैं, तीन टाइगर रिजर्व है, चौथा प्रस्तावित है जो अभी तक बना नहीं है, है ना। तो ये जो आपके तीन टाइगर रिजर्व हैं वो कौन कौन से हैं, एक हो गया आपका अचानक मार, दूसरा हो गया उद्यंती सीता नदी, और सबसे पुराना अगर हम बोले तो ये कौन है, इंद्रावती, है ना।
इंद्रावती, ये है क्या आपका, जहां पर प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा है। और इसी अचानक मार को टाइगर रिजर्व कब घोषित किया गया था? तो सन 2009 में घोषित किया गया था। इसके साथ ही इंद्रावती और उदंती सीता नदी दोनों को ही क्या किया गया था, 2009 में टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था। और जो चौथा हमारा टाइगर रिजर्व था, चौथा, इसको बोलते हैं हम तमोर पिंगला और गुरु घासीदास, इन दोनों को मिला करके चौथा टाइगर रिजर्व हमारे छत्तीसगढ़ में क्या किया गया था, घोषित किया गया था 2021 और 22 में। लेकिन हाल ही में अभी अभी तक ये <clears throat> अस्तित्व में नहीं आया है। अगला देखते हैं, 2005 में ही इसी अचानक मार को क्या किया गया था, अमरकंटक के साथ मिला करके बायोस्फीयर रिजर्व बना दिया गया था, है ना, जो कि चौदहवें नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व था, फोर्टीन्थ बायोस्फीयर रिजर्व था ये हमारे इंडिया का। लेकिन आउट ऑफ कितने, आउट ऑफ 18 बायोस्फीयर रिजर्व। हमको मालूम है हमारे भारत में 18, भारत में <clears throat> 18 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं, जिनमें से 12 को यूनेस्को द्वारा प्रमाणन किया गया है, लेकिन 6 को प्रमाणित नहीं किया गया है। तो अगर हम अचानक मार की बात बात करें तो जब ये अस्तित्व में आया था उस समय ये चौदहवें नंबर का बायोस्फीयर रिजर्व हुआ करता था टोटल 18 में से। लेकिन हमारे यहाँ कितनों को प्रमाणित किया गया है, हमारे पूरे भारत में 12 ऐसे बायोस्फीयर रिजर्व है जिन्हें यूनेस्को के मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम में क्या किया गया है, शामिल किया गया है। और जो अचानक मार था ये आठवें नंबर का ऐसा बायोस्फीयर रिजर्व था भारत का, जिसे क्या किया गया, मैन एंड बायोस्फीयर रिजर्व के नेटवर्क में शामिल किया गया था। तो ये ध्यान रखेंगे आप लोग, जब भी बोलते हैं अचानक मार चौदहवें नंबर का क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व है, तो वो हम नॉर्मली बोलते हैं। पहले हम अपने तरफ से बायोस्फीयर रिजर्व घोषित करते हैं, फिर हम यूनेस्को को उसके प्रमाणन के लिए भेजते हैं। तो 18 में से 12 को प्रमाणन मिल गया है, 6 को प्रमाणन नहीं मिला है, है ना। तो वो जो बारह, जो चौदहवां है, ये 18 जो जनरल बायोस्फीयर रिजर्व इंडिया द्वारा घोषित है उनमें 14 है, लेकिन जो यूनेस्को द्वारा मैन और बायोस्फीयर प्रोग्राम में है उसमें ये कौन से नंबर का है, तो ये आठवें नंबर का है। आगे चलते हैं, स्पोर्ट्स के सेक्शन में चलते हैं। छत्तीसगढ़ में स्पोर्ट्स के बारे में क्या हमारे पास में इंफॉर्मेशन है मई के तीसरे हफ्ते के लिए, तो ये है छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग की घोषणा की गई है। Chhattisgarh to host its first ever CCPL tournament from seventh to sixteenth June, मतलब कि छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग जो है वो 7 जून से लेकर के 16 जून तक चलेगी। और ये कहां पर चलेगी, तो ये शहीद वीर नारायण सिंह स्टेडियम जो है आपका इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम, कहां पर है ये, नवा रायपुर अटल नगर में। वहां क्या होगा, इसका आयोजन किया जाएगा। और इसका आयोजक कौन होगा, ये है आपका board of control for cricket in India, मतलब बीसीसीआई। तो बीसीसीआई द्वारा टी ट्वेंटी फॉर्मेट में।
Chhattisgarh cricket premier league की क्या किया गया है, आयोजन किया गया है। इसके बाद में इसमें कितनी टीम्स पार्टिसिपेट करेंगी, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। तो इसमें छह टीम्स पार्टिसिपेट कर रही हैं। कौन कौन सी? Raigarh Lions, Bastar Bisons, Surguja Tigers, Bilaspur Bulls, Raipur Rhinos और राजनांदगांव पैंथर्स। तो ये छह टीमें हैं जो क्या करने वाली हैं, इसमें पार्टिसिपेट करने वाली हैं। किसमें? CCPL Chhattisgarh cricket premier league के पहले एडिशन में, पहला एडिशन है ये हमारे छत्तीसगढ़ में, ठीक है। अब एक स्पेशल बात इसमें यह है कि former international cricket player Suresh Raina is appointed as brand ambassador. मतलब सुरेश रैना को क्या बना दिया गया है, छत्तीसगढ़ के सीसीपीएल का क्या बना दिया गया है, ब्रांड एम्बेसडर बना दिया गया है। इसके बाद हम देखते हैं छत्तीसगढ़ का जो राष्ट्रीय आपका सॉफ्ट बॉल क्रिकेट कंपटीशन हुआ था, जो हुआ कहां पर, जयपुर राजस्थान में, उसमें छत्तीसगढ़ ने क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है, मतलब फर्स्ट रैंक पर रही है छत्तीसगढ़ सॉफ्ट बॉल कंपटीशन। तो देख लेते हैं कहां पर हुआ ये, वेन्यू रहा इसका जयपुर राजस्थान, है ना, जयपुर राजस्थान में ये हुआ। ऑर्गेनाइज्ड बाय मतलब किसके द्वारा इसका आयोजन कराया गया, तो soft ball association of India या फिर soft ball association of India द्वारा इसका क्या कराया गया, आयोजन कराया गया है। किसे हरा कर छत्तीसगढ़ की टीम फर्स्ट आई है, तो ये दिल्ली की टीम को हरा करके क्या हुई है, फर्स्ट रैंक पर आई है। और इस आयोजन में भारत के 12 राज्यों की टीमों ने क्या लिया था, हिस्सा लिया था। और हमारा छत्तीसगढ़ कौन से रैंक पर रहा, फर्स्ट रैंक पर रहा। और छत्तीसगढ़ ने क्या क्लेंच किया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है हमने, है ना। तो यहां पर होता है हमारे मई महीने के तीसरे हफ्ते के जो भी छत्तीसगढ़ संबंधित current affairs थे उनको हमने आज डील किया है। इन्हीं छत्तीसगढ़ के current affairs से संबंध में आपको जितने भी एमसीक्यूज होंगे या जो कुछ भी ये घटनाएं हैं इन पर आधारित हम कैसे बहुविकल्पीय प्रश्नों को बना सकते हैं, किस प्रकार से क्वेश्चंस पूछे जाते रहे हैं आज तक एग्जाम में, उसके आधार पर कल हम आपके सामने लेकर के आएंगे क्या, एमसीक्यूज। तो आप सभी से अनुरोध रहेगा सबसे पहले इस वीडियो को देखेंगे, उसके बाद हमारे एमसीक्यूज सेशन को क्या करेंगे आप, सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए रिवाइज करते रहिए, हमारे वीडियोस देखते रहिए, current affairs में एक्सेल करते रहिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।